हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब लोग? मुझे आस है कि आप सब लोग अच्छे होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो मेरी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टूडेंट CARBOXYLIC ACID DERIVATIVES। तो आज मैं थोड़ा गला ख़राब है, फिर भी मैं पढ़ाऊँगा, कोशिश करूँगा कि आपके सामने अच्छा ही बोलूँ। तो हम शुरू करते, चलो ठीक है। <laughs> उसके बाद क्या है, देखो लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, CARBOXYLIC ACID। जो मेरी पिछली वीडियोस हैं उसमें CARBOXYLIC ACID के बारे में मैंने पढ़ा हुआ है। अब हम पढ़ रहे हैं कार्बोक्सिलिक जो एसिड है उसके डेरिवेटिव। तो हम देखते हैं क्या होते हैं डेरिवेटिव। तो हमें पता है अगर हम मैं CARBOXYLIC ACID यहाँ लिखूँ वो कैसा होगा। CARBOXYLIC ACID कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है कार्बोक्सिलिक, उसका CARBOXYLIC ACID का, ये हमें सबको पता है। या आर क्या होता है, आर में भी एल्काइल और अराइल। अल्काइल क्या होता है, जैसे कोई भी मीथेन, ठीक है, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, कोई भी ग्रुप, और जो वो होता है अराइल क्या होता है हमारा बेंजीन ग्रुप। ये लिख देता हूँ मैं, चलो ठीक है। आर क्या है, आर में बी एल्काइल और अराइल, ठीक है स्टूडेंट। अल्काइल क्या होता है, जैसे कि हमारा होता है मीथेन सी एच फोर, ठीक है, लेकिन यहाँ सी एच थ्री लगेगा अगर, क्योंकि यहाँ पर methane actually C H four होता है, लेकिन यहाँ सी एच थ्री लगेगा है, और या फिर मैं वही लगा देता हूँ सी एच थ्री, या फिर हमारा होता है सी एच थ्री या सी एच टू, या फिर इसको ऐसे ही लिखते हैं C two H five and so on, ठीक है। और जो वो होता है अराइल, वो क्या होता है, बेंजीन रिंग। तो ये तो हमको पता ही होगा एक्चुअली, इसको हम फिनाइल भी बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब क्या है, अब हमने देखना है कि हमने पढ़ना है CARBOXYLIC ACID DERIVATIVES। तो यहाँ क्या होता है स्टूडेंट, हम इस CARBOXYLIC ACID को यहाँ पर हम चाहे बेशक वो हेलोजन हो के साथ रिएक्ट कराते हैं, या फिर हमारे पास हो जाए मान लो दूसरा CARBOXYLIC ACID हो, या फिर ये मान लो कि कुछ ऐसा हो जाए, मैं डायरेक्ट नहीं लिखता, आपको पता ही होगा, ठीक है। या फिर हमारे पास हो जाए कुछ ऐसा ग्रुप हो जाए आर डैश, तो यहाँ भी आर डैश लिख देता हूँ, और कुछ हमारे पास एन एच टू हो जाए, अगर इसमें हम रिएक्ट कर देंगे तो स्टूडेंट क्या होगा, हमारा एक हलाइड बनेगा। तो इसको हम लिख लेते हैं हलाइड को एक कॉमन जो फॉर्मूले से लिख लेते हैं एल, कि इन सबको लगा के मैंने यहाँ एल लगा दिया, और जो ये एल है, एल क्या है, यही है, तो मैं लिख दोबारा लिख देता हूँ, एल में भी, एल में भी halogen O C double bond R O R, यहाँ आर डैश लगा देता हूँ, ठीक है।
and N H two. तो स्टूडेंट ये होते हैं हमारे CARBOXYLIC ACID डेरिवेटिव, ठीक है। उसके बाद क्या है, इन जो अगर ये CARBOXYLIC ACID डेरिवेटिव बन गया, इससे हम दोबारा ये भी बना सकते हैं CARBOXYLIC ACID। तो ये हमें पता होना चाहिए। तो इसको जब हम इसको क्या बोलते हैं, पेरेंट चेन। जो ये हमारा ये क्या पेरेंट एसिड बोल सकते हैं हम, पेरेंट एसिड है जो मतलब जो पहले ओरिजिनल एसिड है। जैसे हमारा अब ये बन गया तो उसका क्या रिवर्सिबल रिएक्शन भी हो सकता है, जो रिवर्सिबल जो रिएक्शन है वो हो सकती है और उससे जो CARBOXYLIC ACID फिर से बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा पता होना चाहिए। अब हम देखते हैं कि थोड़ी सी रिएक्शंस कर लेते हैं इसके, जैसे कि ये कैसे बनता है कि इसमें हम सब सब एक एक यूज़ करके देखते हैं कि ये क्या बनता है इसका डेरिवेटिव। उसके बाद देखते हैं हम, हम मैं यहीं कर देता हूँ थोड़ा सा। तो स्टूडेंट हमारे पास क्या है, CARBOXYLIC ACID है सबसे पहले तो, ठीक है। और यहाँ पर हम डायरेक्ट ही कर देते हैं क्योंकि हमने ज़्यादा लॉन्ग नहीं खींचना लेक्चर को, ठीक है। थोड़ा कहते नहीं कम बातों में ज़्यादा समझ आए, ज़्यादा समझ आएगी, गागर में सागर भरना, हम ऐसी बात करेंगे तो कम बातों में मैं सोचूँगा जा, जा से जा समझ आए आपको। अब मान लो ऐसे ये हमारी रिएक्शन है, तो यहाँ पर अगर मैं इसको एच सी एल के साथ रिएक्ट करूँ, एच सी एल के साथ, और यहाँ पर हमारा जो निकलता है वो निकलता है एच टू ओ। मतलब यहाँ से मैं क्या निकालूँगा, जैसे मैं यहाँ लिखने वाला स्पेस का मैं यहाँ लेता हूँ, एच टू ओ मैं रिमूव करूँगा, किक आउट करूँगा, उसको बोलते हैं इंग्लिश में किक आउट। तो यहाँ क्या बन जाएगा स्टूडेंट, यहाँ एच सी एल के मैं आपको बताया तो फिर बाद में एक एक करके दिखाऊंगा। यहाँ बन जाएगा हमारा R C double bond O C L. तो ये इसको हम बोलते हैं एसिड क्लोराइड। ओके स्टूडेंट, और अगर मैं आप मानो तो अगर मैं इसको मान लो कि CARBOXYLIC ACID के साथ इसको रिएक्ट करता हूँ, ये दूसरी रिएक्शन है, ठीक है, कोई CARBOXYLIC ACID है उसके साथ रिएक्ट करता हूँ अगर मैं इसको, ये क्या R C double bond O O H, ठीक है student, R C double bond O H. तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट, हमारा सेम क्या वाटर निकलेगा, ठीक है, यहाँ से एच निकलेगा और इधर से ओ एच निकलेगा, ठीक है। और ये क्या बन जाएगा हमारा, इसको हम बोलते हैं एनहाइड्राइड। यहाँ आर डैश लगा लेता हूँ मैं, आर डैश, क्योंकि मैं पीछे मैंने आर डैश ही यूज़ किया यहाँ पर, तो इसलिए आर डैश लगा लेता हूँ। तो ये आर और आर डैश में भी सेम और डिफरेंट हो सकते हैं, ये हम सेम भी लिख सकते हैं कि अगर हमने आर लिया, अगर हमने मीथेन ग्रुप लिया है तो आर डैश में मीथेन भी लिख सकते हैं या फिर डिफरेंट ले सकते हैं, इथेन भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। इसको हम बोलते हैं हम एनहाइड्राइड, एनहाइड्राइड, एनहाइड्राइड। उसके बाद स्टूडेंट अगर हम इसको मान लें कि कोई भी हमारे पास आर सी डबल बॉन्ड हो, जैसे कि हम मान लो उसमें नहीं आते, हम इसको करते हैं अल्कोहल के साथ रिएक्ट, अल्कोहल के साथ रिएक्ट करते हैं तो इसमें से फिर हमारा एच टू ओ बाहर निकलेगा और ये ओ आर है, यहाँ से एच जाएगा और यहाँ से ओ एच जाएगा, ठीक है। सब यही होना है कि हमेशा जो ओ एच निकलेगा, ओ एच ग्रुप निकलेगा, वो कहाँ से निकलेगा स्टूडेंट, वो CARBOXYLIC ACID से निकलेगा और दूसरे से हमारा सिर्फ एच एच मिलेगा, ठीक है। ये नहीं कि आप यहाँ से ओ एच निकाल देना, यहाँ से ओ एच निकाल देना और यहाँ से एच निकालना, ये गलत प्रोसीजर है एक्चुअली। यहाँ से निकलेगा एच, ठीक है, जिसके साथ हम रिएक्ट कर रहे हैं, और जो CARBOXYLIC ACID है उससे क्या निकलेगा ओ एच। तो यहाँ क्या बन जाएगा स्टूडेंट हमारा, यहाँ बन जाएगा R C double bond O, बताओ आप, यहाँ बस एच निकल गया, यहाँ ओ एच निकल गया, माइनस एच टू, तो यहाँ क्या लग गया ओ आर, इसको हम लगा देंगे ओ आर, ठीक है स्टूडेंट। तो उसको बोलते हैं हम एस्टर। अगर हम मान लो इसको एन एच थ्री के साथ रिएक्ट करते हैं तो यहाँ से भी क्या है, एक एच निकलेगा और यहाँ से ओ एच निकलेगा, तो माइनस एच टू ओ, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पर अगर एच निकल गया एक, तो यहाँ तीन एच है एन एच थ्री में, यहाँ दो एच रह गए, तो अगर दो एच रह गए तो उसमें हम करते हैं तो क्या बन जाएगा ये R C double bond O N H two. Okay student, तो ये हमारा बन गया, जो रिक्वायर्ड हमारा प्रोग्राम है ये बन गया। तो स्टूडेंट इसको आप ध्यान से करो। अब ये थोड़ा लिख लेते हैं कि आर क्या है, कि जो आर है, आर और आर डैश या आर प्राइम कहते हैं इसको हम, थोड़ा मैं ऊपर कर लेता हूँ, आपको नहीं आ रहा अभी लगता है वीडियो में, कि आर और आर डैश मे बी सेम और डिफरेंट, ठीक है स्टूडेंट, ये हो गया। और ये क्या है, जो ये CARBOXYLIC ACID का आर है, तो यहाँ पर हम इसको एच भी यूज कर सकते हैं, तो R can also be used as, as H, ठीक है। तो हम इसकी जगह एच भी यूज, यूज कर सकते हैं, तो मतलब कुछ ऐसा बन जाएगा ये, अगर हम ये यूज करते हैं इसकी जगह, इसको हम बोलते हैं फॉर्मिक एसिड। ये हमने CARBOXYLIC ACID के चैप्टर में पढ़ा होगा, और ये तभी आपको पता होगा जब आपने लास्ट चैप्टर किया होगा, प्रीवियस चैप्टर मेरा किया होगा, उसको ये तभी यहाँ पर आना, वरना आपकी जो बातें सब ऊपर से जाएँगी, ठीक है, कहते हैं ना सिर्फ बालों के ऊपर से जाएँगी। तो ये तभी आपको चलेगा पता जब आपने CARBOXYLIC ACID का जो चैप्टर वो किया होगा, और ये उसके पार्ट है CARBOXYLIC ACID के डेरिवेटिव, तो तभी आपको समझ आएगा। तो पहले आप उसमें जाओ, वो लेक्चर देखो, चीज़ समझो, फिर यहाँ पर आओ, फिर आपको अच्छी तरह समझ आएगा। तो स्टूडेंट अब ये हो गया। अब थोड़ी सी हम बात और कर लेते हैं कि general electronic structure of acid derivative.
तो स्टूडेंट अब हम बात करने वाले हैं general electronic structure of acid derivative. तो जो हमने पीछे एसिड डेरिवेटिव पढ़े उनका हम इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर करेंगे। तो स्टूडेंट हमने जो पीछे पढ़ा था कि कैसे होते हैं हमारे एसिड डेरिवेटिव, तो यहाँ पर ओ और यहाँ पर एल, एल क्या था, एल में भी मैं यहाँ पर दोबारा लिख देता हूँ, एल में B X O C O C O R R dash, C O R dash and O R dash and N H two. ठीक है स्टूडेंट, तो हम इसकी बात करेंगे मोस्टली। और हमने उसके बाद क्या पढ़ा था स्टूडेंट कि जो यहाँ पर R and R dash may be same और डिफरेंट। ओके स्टूडेंट, यहाँ तक हमारी बात पीछे लेक्चर में हमारी हो चुकी थी, मतलब पीछे अभी टॉपिक में हो चुकी थी। अब क्या हम इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर देखते हैं इसकी क्या होती है। तो हमने देखा कुछ ऐसी स्ट्रक्चर होती है, इसको दोबारा हम एक बार कंस्ट्रक्ट करते हैं, बनाते हैं। तो ये कुछ ऐसा हुआ स्टूडेंट, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर क्या है। अब देखो अगर आपने हाइब्रिडाइजेशन वाला, जो हाइब्रिडेशन वाला, हाइब्रिडाइजेशन जिसमें आपने पढ़ा होगा चैप्टर, हाइब्रिडाइजेशन वाला जो चैप्टर है, उसमें स्टूडेंट क्या था कि अगर सिंगल बॉन्ड हो, तो मैं आपको थोड़ा यहाँ पर बता देता हूँ, ये थोड़ा रफ में देख लो कि अगर सिंगल बॉन्ड हो, जैसे ये सी है, जैसे ये कुछ ऐसा हुआ, मान लो सिंगल बॉन्ड हो अगर, जैसे कार्बन एटम की बात करें, यहाँ पर जो कार्बन एटम है वो क्या है, sp2 हाइब्रिड, अपना हाइब्रिडाइज्ड है, sp2 हाइब्रिड कार्बन या हाइब्रिडाइज्ड कार्बन, थोड़ा उसको बोलने में मुश्किल होती है, हाइब्रिडाइज्ड कार्बन, ठीक है। तो यहाँ पर जो कार्बन एटम प्रेजेंट है इस एसिड डेरिवेटिव में वो क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज। तो हमें क्या चला पता, क्योंकि यहाँ डबल बॉन्ड है। इसका रीज़न क्या है कि अगर हमारा सिंगल बॉन्ड हो, ठीक है, मैं पहला मान लेता हूँ सिंगल बॉन्ड हो, तो वो क्या होता है, sp3 हाइब्रिडाइज्ड, ठीक है स्टूडेंट, sp3 अपना होता है, हाइब्रिडाइज होता है। और दूसरा क्या होता है स्टूडेंट, उसका, उसका होता है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, टेट्राहेड्रल या स्ट्रक्चर, ठीक है स्टूडेंट। और उसके जो एंगल के बीच में, जैसे वहाँ एंगल, जैसे इसमें एंगल है तो उसका कुछ एंगल ऐसा होता है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, जैसे एक इधर होता है ऊपर, एक होता है इधर, एक यहाँ कुछ होता है ऐसा जो उसको बोलते हैं सॉलिड एंगल, और एक कुछ यहाँ होता है। तो आपको ये देख के याद आ गया होगा, यहाँ पर एच एच लगे होते थे। और इसके हर एक एंगल के बीच में जो, मतलब हर एक बॉन्ड के बीच में, दो बॉन्ड के बीच में जो एंगल होता था वो होता था 109 degree, 109 degree and 28 minutes. तो यहाँ पर भी क्या है, एंगल कितना होगा हमारा स्टूडेंट, यहाँ पर सेम 109 डिग्री 28 मिनट्स, 109 डिग्री 28 मिनट्स। अब स्टूडेंट ये था हमारा टेट्राहेड्रल अगर सिंगल बॉन्ड हो सब में ही, ठीक है। अगर यहाँ पर डबल बॉन्ड हो, मान लो डबल बॉन्ड हो, तो वो होता था S P two hybridised, hybridised carbon atom. तो यहाँ जो कार्बन एटम है वो होता था एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड, मतलब उसका जो स्ट्रक्चर कोई ऐसा होता था, और उसको हम बोलते थे प्लानर स्ट्रक्चर, मतलब वो प्लेन में होता है, प्लानर स्ट्रक्चर, ठीक है। उसमें जो एंगल होता था स्टूडेंट वो होता था हमारा, तो यहाँ पर आ रहा है वीडियो में, ठीक है, थोड़ा ऊपर कर लेते हैं उसको। जो हमारा स्टूडेंट एंगल होता था, तो एंगल हमारा होता था एक्चुअली, थोड़ा मैं सेट कर लेता हूँ उसको, चलो ठीक है। एंगल होता था हमारा उसमें 120 डिग्री, ठीक है, हर एक इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता था, ठीक है। तो उसमें, लेकिन वहाँ जो हमने पढ़ा है, मैं आपको बताया था यहाँ पर थोड़ा रफ में कुछ ऐसा पढ़ा था हमने कि चलो इस, छोड़ो इसको ही करते हैं, ठीक है ना। तो उसमें कुछ 120 डिग्री मतलब थोड़ा वो अपना कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, उसमें मैं दिखाऊंगा लोब्स बना के, तो छोड़ो उसको, अब इतना ही पढ़ो कि यहाँ उसकी इतनी ज़रूरत है। तो उसके बाद क्या स्टूडेंट, अगर थ्री बॉन्ड हो, ठीक है, अगर थ्री बॉन्ड हो तो उसको बोलते थे हम S P hybridised, S P hybridised carbon atom. क्या मतलब अब ये ना कि एस पी हाइब्रिडाइज्ड क्या है, मतलब एस पी हाइब्रिडाइज्ड, तो वो हम बात कर रहे हैं कार्बन एटम की। मैं आपको एक बात बताना शुरुआत में भूल गया, मैं बाद में बोल रहा हूँ लेकिन मैंने गौर नहीं दिया कि क्या मतलब जो हाइब्रिडाइज की बात कर रहे हैं वो कौन सा एलिमेंट है। तो यहाँ पर कार्बन एटम है, हम कार्बन एटम की बात कर रहे हैं, S P hybridise carbon atom. तो आप समझ जाना है, ठीक है, मैं साथ में लिख नहीं रहा कार्बन एटम। और इसके बीच में जो उसका स्ट्रक्चर होता था वो होता था लीनियर, ठीक है स्टूडेंट। और उसका जो एंगल होता था वो होता था 180 डिग्री। अगर आ, अगर इसको आपको अभी भी समझना आए हो तो आप जिसकी वीडियोस देखो, बुक से पढ़ो इसको कि क्या होता है S P three, S P two and S P, तब इसमें आना तो आपको ये अच्छे से समझ आएगा, ये वाला जो पार्ट है। तो यहाँ पर क्या है एस पी टू, यहाँ हमने देखा कि एस पी टू में क्या था 120 डिग्री एंगल, तो इसके हर एक इसमें कितना एंगल होता है 120 डिग्री एंगल होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ तक तो हमें समझ आ गया होगा।
ठीक है? तो ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर है। इसके बारे में हम और बात नहीं करेंगे, इसको और लेक्चर को कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाएंगे। मेरा काम है कि लेक्चर को इजी बनाना, टॉपिक को इजी बनाना और आपके सामने पेश करना। ठीक है स्टूडेंट, तो फिर मिलते हैं हम अगले लेक्चर में। तो नेक्स्ट लेक्चर में जो हम बात करेंगे वो करेंगे न्यूक्लियोफिलिक असाइल सब्स्टिट्यूशन। ठीक है स्टूडेंट, तो हम मिलते हैं फिर लेक्चर में। तब तक अपना ख्याल रखना। Good bye, have a nice day.